कल से लेके आज तक थोड़े से केसेस लगता है ज़्यादा बढ़ गए हैं। आज के मुताबिक अभी तक 219 पेशेंट्स कोरोना के दिल्ली में हैं। इनमें इक्यावन केस विदेशों से आए हुए लोगों के हैं, जो विदेशों से कोरोना लेके आए थे, विदेशों से ही बीमार होके आए थे। 108 केस मरकज़ के हैं, जो कि निज़ामुद्दीन में मरकज़ से लोग निकाले गए, उनके 108 उनमें बीमार हैं। उनतीस केस वो हैं जो विदेशों से आए थे और उनके परिवार वालों को, उनतीस उनके परिवार वालों को कोरोना हो गया और चार लोगों की डेथ हो चुकी है। कल तक दो लोगों की डेथ थी, आज दो लोगों की और हो गई है, चार लोगों की डेथ हो गई है। ये जो दो लोगों की डेथ हुई है आज, ये उनमें से है जो मरकज़ से निकाले गए थे, उनमें उनमें से दो लोगों की डेथ हो गई है। जितने भी पेशेंट्स अब हमारे हॉस्पिटल्स में हैं, जो 219 पेशेंट्स हैं, 208 रह गए क्योंकि उसमें से आ, छः पेशेंट्स डिस्चार्ज हो गए, एक पेशेंट बाहर चले गए थे और चार की डेथ हो गई। 208 पेशेंट्स अभी हॉस्पिटल्स में हैं, जिसमें से एक वेंटिलेटर पे है। तो जैसे रोज़ मैं जब बताता हूँ तो ये एक वेंटिलेटर पे कुछ दिनों से है और मैं उम्मीद करता हूँ ये ठीक हो जाएंगे, और पांच ऑक्सीजन पे है, 202 बिल्कुल स्टेबल हैं। मुझे उम्मीद है कि ये सभी लोग ठीक हो जाने चाहिए। इस समय जब ये मैं सारा डेटा बताता हूँ आप लोगों को रोज़, इसमें दो चीज़ें ऐसी हैं जो कि मेरे लिए चिंताजनक हैं, जिनके बारे में मैं ज़्यादा चिंता करता हूँ। एक, क्या कोरोना आम लोगों में फैल रहा है, और दूसरा, कितनी डेथ हुई। इस डेटा को देखते हुए उनतीस लोग मैंने बताया कि ऐसे हैं जो कि जो लोग विदेशों से कोरोना लेके आए थे और उनके परिवार के लोगों को कोरोना हो गया, उनतीस ऐसे हैं। ये उनतीस की फिगर कई दिनों से सेम चल रही है, ये नहीं बढ़ी। तो इसका मतलब अभी तक दिल्ली में कोरोना फैल नहीं रहा। यहाँ तक कि जो लोग, मैंने बताया इक्यावन लोग ऐसे हैं जो कि विदेशों से आए थे, उनके भी परिवार वालों को सबको नहीं हुआ, केवल उनतीस लोगों को हुआ है। तो अभी दिल्ली में कोरोना फैलना चालू नहीं हुआ। इस पूरे डेटा से ये एक अच्छी बात निकलती है। कितनी डेथ हो रही है, जो मरकज़ से निकल के आए हैं लोग वो थोड़े सीरियस नज़र आ रहे हैं, उनमें से दो लोगों की आज डेथ हो गई।
बाकी लोग जितने पेशेंट्स हैं वो स्टेबल नज़र आ रहे हैं। मरकज़ से 2346 लोगों को निकाला गया था, जिसमें से 1810 लोगों को क्वारंटाइन में भेजा गया है, 536 लोगों को अस्पतालों में भेजा गया है। तो 2346 लोगों को जो भेजा गया है उनका हम लोगों ने, ताकि स्टेटस पता चले, उनका एक साथ हम टेस्ट करवा रहे हैं और अगले एक दो दिन में हो सकता है कि इनमें से कई लोग कोरोना के पेशेंट्स नज़र आएँ, तो हो सकता है अगले एक दो दिन के अंदर हमारा पेशेंट्स का डेटा दिल्ली का शूटअप करेगा। दिल्ली में इस वक्त हम टोटल 2943 लोगों को क्वारंटाइन किया हुआ है, जिसमें से जैसा मैंने बताया 1810 लोग मरकज़ के हैं और 1133 जो विदेशों से आए हुए लोग हैं। तो 2943 लोगों को हमने क्वारंटाइन किया हुआ है और 21,307 लोगों को हम लोगों ने सेल्फ क्वारंटाइन के लिए बोला हुआ है, अपने अपने घरों में क्वारंटाइन के लिए बोला हुआ है। तो इसीलिए मेरी आप सब लोगों से विनती है, प्रधानमंत्री जी ने ये लॉकडाउन का जो ऐलान किया है ये बेहद ज़रूरी है, इसका सबका हम लोगों को पालन करना है। हर हालत में अपने घर में ही रहना है, थोड़े दिन अपने घर में ही रहना है। इसमें तरह तरह की तकलीफ़ें आ सकती हैं, ये तकलीफ़ें हमारी ही भलाई के लिए हैं, देश की भलाई के लिए हैं, लोगों की जान बचाने के लिए हैं। आप सब लोग स्वस्थ रहें, यही मेरी प्रभु से कामना है। आज रामनवमी का दिन है, रामनवमी के अवसर पे आप सब लोगों को बहुत बहुत दिल से मैं बधाई देता हूँ। मंदिर तो आप नहीं जा पाएंगे, लेकिन अपने घर में रह के रामनवमी मनाइएगा। और आज रामनवमी के दिन एक चीज़ ध्यान रखिएगा, एक चीज़ आज प्रण कीजिएगा, आपके गली मोहल्ले पड़ोस आस पड़ोस में कोई भूखा ना रहे। ये सबसे अच्छा तरीका होगा रामनवमी मनाने का। जब तक लॉकडाउन है आप कसम खा लीजिए कि आपके पड़ोस में कोई भूखा नहीं रहेगा। बहुत बहुत शुक्रिया।